नमस्ते दोस्तों तो आज बनाएँगे हम समर स्पेशल sharbat की रेसिपी। आज हम बनाएँगे मस्क मेलन का sharbat, यानी खरबूजे का sharbat. खरबूजा वैसे ही समर में हम बहुत तरीके से खाए जाते हैं। इस तरह से अगर आप इसका sharbat बनाकर पियेंगे ना तो और भी मज़ा आ जाएगा। और sharbat बनाने का बहुत ही सबसे आसान और यूनिक तरीका मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। इससे आपको दो तरीका फ्लेवर आ जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने करीब करीब आधा लीटर दूध लिया है, जिसे गर्म होने के लिए रख दिया है। अब आप कहेंगे sharbat बना रहे हैं और दूध को उबाल रहे हैं तो गर्म कैसे? आगे देखिए, सब आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखिए, पहले हम मास्क मेलन को ऐसे कट कर लेंगे, यानी कि खरबूजे को हम कट कर देंगे। अब हमें इसके जो बीज है ना, उसे निकाल लेना है। तो आप किसी चम्मच के सहायता से या छुरी से, किसी भी चीज़ से इसको निकाल लीजिए। तो मैं यहाँ पे जो हम आइसक्रीम का स्पून होता है ना, उसी से निकाल रही हूँ, बहुत ही आसान तरीके से, क्योंकि हमें इसके ऐसे कटोरी जैसे बनानी है। इसी में ही आज हम sharbat सर्व करेंगे। तो इस तरह से मैं यहाँ पे सभी बीज निकाल कर ले रही हूँ और इसका हम जो अंदर का ये मगज़ होता है ना, उसे भी निकाल लेंगे। इसका कटोरी जैसा इसको सेप देंगे। इसका sharbat इसी में सर्व करेंगे ना तो खाने के साथ साथ दिखने में भी बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो चलिए इस तरह से मैं सभी इसको निकाल लिया और मिक्सी के जार में डाल दिया है। इसका हम बारीक पेस्ट बना लेंगे, यानी कि इसको स्मूथ हमें पीस लेना है। तो यहाँ पे ये स्मूथ पीस कर तैयार है। इसे साइड में रख देंगे और थोड़ा सा दूध मैंने यहाँ पे बचा के रखा था, क्योंकि हमें इसमें कस्टर्ड पाउडर मिलाना है। गर्म दूध में अगर कस्टर्ड पाउडर मिलाएँगे तो अच्छे से मिल नहीं पाएगा, उसमें लम्स आ जाते हैं। तो गुनगुना दूध या ठंडे दूध में ही हमें कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से मिलाना होता है। तो यहाँ पे मैंने छोटे दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अब हम हमारे उबलते हुए दूध में डाल देंगे। अब तक दूध को भी अच्छे से उबाल आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे आप चीनी की जगह कंडेंस मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है तो, नहीं तो आप अपनी रेगुलर चीनी इसमें डाल दीजिए अपने टेस्ट के अनुसार। तो मैंने इसमें करीब करीब आधा कटोरी से थोड़ा सा कम इसमें चीनी डाल दिया है। अगर आपको मीठा पसंद है तो आप चीनी का प्रमाण बढ़ा भी सकते हैं। तो अब डाल देंगे कस्टर्ड पाउडर जो हमने मिक्स करके रखा था। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक हाथ से ऐसे स्टर करते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना आ जाए। इस वक्त हमने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है। अच्छे से इसको मिलाएंगे। कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद दूध और भी ज़्यादा गाढ़ा होने लगता है। और इसी स्टेज पर हमने जो खरबूजे को पीस के रखा था उसे भी डाल देंगे। परफेक्ट।
और दोनों को दो से तीन मिनट के लिए अब पकाएँगे। इसे हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ दो मिनट के लिए, क्योंकि हमने इसमें कस्टर्ड पाउडर का यूज़ किया है तो कस्टर्ड पाउडर का कच्चापन निकल जाए, बस इतनी देर के हमें इसको थोड़ा सा बॉईल लाना है। आप देख सकते हैं थोड़ा ठंडा हो जाए ये तो हम इसमें सब्जा सीड्स डाल देंगे। सब्जा सीड्स की जगह आप चिया सीड्स भी डाल सकते हैं। ठंडा होने के बाद डाल दीजिए और इसे और ऐसा ठंडा होने दीजिए, या आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। यहाँ पे हमारा sharbat बनकर तैयार है, परफेक्ट। तो चलिए अब हम इसको ठंडे ठंडे sharbat को सर्व करते हैं। तो मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था डेढ़ से ढाई घंटे के लिए, ताकि अच्छे से चिल हो जाए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, आप चाहें तो और भी इसको गाढ़ा या पतला अपने हिसाब से रख सकते हैं। परफेक्ट। तो इस समर के सीज़न में आप इस sharbat को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया है और रिफ्रेशिंग ड्रिंक है जो बनाना भी आसान है। इसे बनाकर आप फ्रिज में रख सकते हैं। तो कैसी लगी आज की आपको sharbat की रेसिपी, प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।